इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह अबहती नाक, छीकने, खुजली और आखों में पानी आने से भी राहत देता है। पल्मोकलियर सिर्फ भूजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधी में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रतिक ऐसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के ब ख्या में वृद्धी और नाक की सूजन है। इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आमतोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। यदि आप इनमें से किसी भी दूश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकित सक से संपर्क करें। यह दवा भी नींद का कारण बन सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंक को अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भावती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। यदि आपको किड्नी या लीव की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर आप